उत्तर परदेश के रामपुर में एक बाहर की संस्ता द्वारा रक्त के नाम पर जिला चिकित साले में मोटी रकम लेकर परतीवे मरीजों को बलड देने का मामला सामने आया है जहाँ पर एक मरीज के तिमालदार ने क्लेक्टरेट आफिस पहुँच कर जिला चिकित साले बलड पैंक करमचारियों पर आरोप लगाते हुए प्रातना पत्र सौपा और मोटी रकम वसूलने वाले करमचारियों पर जल्द से जल्द कारवाई करने की मांग की रामपूर के ग्राम अवास नगर में रहने वाले इंदरपाल सिंग ने बताया कि उनका इलाज जिला अस्पताल में चल रहा है जिनको रक्त की जरुवत पढ़ने पर रामपूर विराड बैंक जिला अस्पताल रामपूर के रूम नंबर 13 में मनोच कुमार से मुलाकात हुई जिनों ने रामकृष्ण सेवा समीती महला दौदराजपूर तिलहर जन्पत साजहापूर समीती के नाम पर मरीज से संस्ता क नाम पर 3100 रुपे लेकर बलड दिया जिस पर आक्रोशित इंद्रपाल ने जिला के चैरी पहुंच कर जिला अधिकारी को ग्यापन सौपा और जिला चिकित साले में हो रही धानली को लेकर जल्द से जल्द कारवाई करने की मांग की